दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज सबसे पहले खबर, बिहार बोर्ड मैट्रिक और इंटर रजिस्ट्रेशन की अंतिम तिथि बढ़ी। जी हां, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने बिहार बोर्ड मैट्रिक और इंटर परीक्षा 2022 में शामिल होने के लिए नियमित और प्राइवेट श्रेणी छात्रों के रजिस्ट्रेशन की तिथि एक बार फिर बढ़ा दी है। 2022 में बिहार बोर्ड की मैट्रिक और इंटर परीक्षाओं में भाग लेने के इच्छुक विद्यार्थी अब 25 जुलाई 2021 तक अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। इससे पहले स्कूलों को 9 से 15 जुलाई तक ऐसे छात्रों का रजिस्ट्रेशन कराने का मौका दिया गया था जिनका अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि रजिस्ट्रेशन के लिए निर्धारित website senior secondary dot Bihar board online dot com और secondary dot Bihar board online dot com पर जाकर आवेदन फॉर्म भरना होगा। साथ ही आपको बता दें कि मैट्रिक परीक्षा 2022 के लिए अभ्यर्थियों को नियमित छात्र के लिए तीन सौ बीस रुपये और स्वतंत्र कोड के छात्र के लिए चार सौ बीस रुपये निर्धारित है। अगली बड़ी खबर, नीतीश कैबिनेट ने 11 एजेंडों पर लगाई मुहर, इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर होंगे मुख्यमंत्री। जी हां, नीतीश कैबिनेट की बैठक में 11 एजेंडों पर मुहर लगी है। बैठक की अध्यक्षता मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने की है। इसमें वर्चुअल माध्यम से दोनों मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद व रेणु देवी के अलावा तमाम मंत्री भी जुटे रहे। बैठक में सबसे बड़ा एजेंडे के अनुसार इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर अब मुख्यमंत्री होंगे। अन्य प्रमुख एजेंडों के अनुसार बिहार के हर विधानसभा क्षेत्र में एक पीएचसी और पांच उपकेंद्र होंगे। जिस विधानसभा क्षेत्र में पीएचसी और उपकेंद्र कम होंगे वहां निर्धारित संख्या पूरी की जाएगी। नीतीश सरकार का बड़ा फैसला, राज्य में इंजीनियरिंग और मेडिकल के लिए अब अलग से यूनिवर्सिटी, खेल विश्वविद्यालय का भी होगा गठन। जी हां, बिहार में तकनीकी और उच्च शिक्षा को बेहतर बनाने के लिए नीतीश सरकार ने एक और बड़ा फैसला किया है। राज्य में अब अलग से इंजीनियरिंग और मेडिकल के लिए यूनिवर्सिटी की स्थापना की जाएगी। नीतीश कैबिनेट की कल हुई बैठक में इस प्रस्ताव पर मोहर भी लग गई है। इसके अलावा खेल विश्वविद्यालय की भी स्थापना की जाएगी। राज्य सरकार ने पहली बार ऐसी पहल की है। आपको बता दें कि राज्य के सभी सरकारी और प्राइवेट इंजीनियरिंग कॉलेज अब इस नए इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी के अधीन काम करेंगे। अब तक राज्य के सभी इंजीनियरिंग कॉलेज आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय के अंतर्गत काम कर रहे थे, लेकिन अब सरकार ने नया विश्वविद्यालय बनाने का निर्णय लिया है। बड़ी खबर, बिहार सरकार के सिस्टम को हाईकोर्ट ने माइंडलेस बताया। शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव पर लगाया बीस हजार का हर्जाना। जी हां, पटना हाईकोर्ट ने सेवानिवृत्त होने के पद से निचले पद का वेतनमान देने के मामले में राज्य सरकार के प्रति नाराजगी जताई है। इसको लेकर कोर्ट ने शिक्षा विभाग के प्रधान सचिव पर बीस हजार रुपये का हर्जाना लगाया है। शिक्षा विभाग से जुड़े एक मामले में सुनवाई करते हुए पटना हाईकोर्ट के न्यायमूर्ति चक्रधारी शरण सिंह की एकल पीठ ने यह टिप्पणी की है।
कोर्ट ने कहा कि उसकी नज़र में भारत के संविधान में परिभाषित कोई भी संस्था इतनी बेदिमाग यानी माइंडलेस होकर काम नहीं कर सकती है जितना बिहार सरकार कर रही है। अगली बड़ी खबर, बिहार कैबिनेट का बड़ा निर्णय, जेल में बंद सजा अब तक कैदियों को रिहा करेगी सरकार। जी हां, नीतीश कैबिनेट ने बड़ा निर्णय लेते हुए जेल से सजा काट रहे वैसे सजा अब तक कैदी जिनकी सजा में एक चार महीना शेष रह गया है उन्हें बरी करने का निर्णय लिया है। यानी वैसे कैदी अब जेल से रिहा होंगे। राज्य के जेलों में कोविड नाइन्टीन संक्रमण से बचाव के लिए जनकीर्णता की समस्या को कम करने हेतु सजावार बंदियों को परिहार का लाभ देकर कारा मुक्ति का प्रस्ताव पास किया गया है। बड़ी खबर, बिहार में जहरीली शराब ने छीन ली जिंदगी, बेतिया में अब तक चौदह की मौत, शराब के धंधेबाज गांव छोड़कर फरार। जी हां, पश्चिम चंपारण के लोरिया और रामनगर प्रखंड क्षेत्र में मृतकों की संख्या चौदह हो गई। शुक्रवार को छह और मरने वालों की पहचान की गई है। गुरुवार को भी आठ लोगों की पहचान हुई थी। सभी की मौत जहरीली शराब पीने से होने की आशंका जताई जा रही है। जिला प्रशासन की ओर से गांव में गुरुवार रात से छापेमारी जारी है। वहीं इधर डीडीसी ने बताया कि गांव में मेडिकल टीम की तैनाती की गई है। टीम अन्य लोगों की जांच कर रही है ताकि किसी में कोई भी लक्षण दिखे तो उसका इलाज किया जा सके। अधिकारी डोर टू डोर सर्वे कर लोगों की जांच करेंगे। बड़ी खबर, उफान पर बिहार की नदियां, बूढ़ी गंडक का तेवर बरकरार, भूतही बलान भी सीमा पार। जी हां, बिहार की सभी कुछ प्रमुख नदियां अपनी सीमा में सिमटने लगी है तो कुछ का जलस्तर फिर से बढ़ने लगा है। बूढ़ी गंडक नदी का तेवर अब भी बरकरार है। साथ में शुक्रवार को भूतही बलान नदी भी मधुबनी में सीमा लांग गई है। शुक्रवार को भी बूढ़ी गंडक नदी रोसड़ा पुल के पास लाल निशान से लगभग 314 सेंटीमीटर ऊपर बह रही है। गंगा का जलस्तर पटना से भागलपुर तक नीचे उतरा है। बागमती समस्तीपुर तो अपनी सीमा में आ गई है, लेकिन मुजफ्फरपुर और दरभंगा में अभी लाल निशान से ऊपर बह रही है। दूसरी तरफ कोसी नदी का डिस्चार्ज शुक्रवार को थोड़ा और कम हुआ है। खगड़िया जिले में यह नदी भी लाल निशान से 106 सेंटीमीटर ऊपर बह रही है। इस नदी से गुरुवार को बारा क्षेत्र में छियानवे हजार तो बराज पर एक लाख सैंतालीस हजार घनसेक पानी निकल रहा था। गंडक का डिस्चार्ज काफी घट गया है। इस नदी से वाल्मीकि नगर बराज पर एक लाख तिरसठ हजार घनसेक पानी मिल रहा है, लेकिन गोपालगंज में यह नदी अभी भी लाल निशान से अड़सठ सेंटीमीटर ऊपर बह रही है। वहीं दूसरी तरफ प्रमुख नदियों में बूढ़ी गंडक का जलस्तर मुजफ्फरपुर में लाल निशान से पचहत्तर सेंटीमीटर ऊपर है। इसके अलावा समस्तीपुर में दो सौ सत्ताईस सेंटीमीटर और रोसड़ा में तीन सौ चौदह सेंटीमीटर लाल निशान से ऊपर बह रही है। खगड़िया में यह नदी लाल निशान से बत्तीस सेंटीमीटर ऊपर है। बागमती नदी का जलस्तर सीतामढ़ी में नीचे आया है। जिले के सभी जगहों पर नदी लाल निशान से नीचे है, लेकिन मुजफ्फरपुर में उनसठ और दरभंगा में एक सौ चार सेंटीमीटर ऊपर है। कमला नदी नीचे उतरी है, लेकिन झंझारपुर में अब मात्र दस सेंटीमीटर ऊपर है।
बड़ी खबर, बिहार में मानसून पड़ा कमजोर, फिर भी इन तीन जिलों के लिए मौसम विभाग ने जारी किया येलो अलर्ट। जी हां, बिहार में मानसून कमजोर पड़ गया है। पूरे प्रदेश में कहीं भी मध्यम बारिश दर्ज नहीं की गई है। यही वजह है कि प्रदेश में उच्चतम तापमान लगातार सामान्य से अधिक दर्ज किया जा रहा है। हालांकि प्रदेश में अभी भी ठनका और दूसरी मानसूनी गतिविधियों के लिए अलर्ट जारी है। आधिकारिक जानकारी के मुताबिक प्रदेश में पुरवैया हवा तेज से प्रवेश कर रही है। आपको बता दें कि मौसम केंद्र पटना ने बिहार के तीन जिलों के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। मौसम केंद्र पटना की ओर से जारी अलर्ट में कहा गया कि राज्य सारण, वैशाली और समस्तीपुर जिले में बारिश हो सकती है। वहीं वज्रपात की भी संभावना जताई गई है। बड़ी खबर, बिहार में अब बीडीओ और डीडीसी नहीं देखेंगे पंचायती राज योजनाओं का काम, जानिए किन अधिकारियों को मिलेगी जिम्मेदारी। जी हां, बिहार सरकार पंचायती राज विभाग की योजनाओं से जुड़े जवाबदेह अफसरों की जिम्मेदारी में बड़ा बदलाव करने जा रही है। पंचायती राज विभाग ने प्रखंड स्तर पर बीडीओ और जिले स्तर पर डीडीसी को बेदखल करने की तैयारी कर ली है। पंचायती राज विभाग द्वारा तैयार किए गए प्रस्ताव पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की मंजूरी मिलते ही बीडीओ और डीडीसी से अधिकार छीन लिए जाएंगे। मीडिया से मिली जानकारी के मुताबिक अब त्रिस्तरीय पंचायत की योजनाओं को प्रखंड स्तर पर बीडीओ की जगह प्रखंड पंचायती राज पदाधिकारी और जिले स्तर पर डीडीसी की जगह बिहार प्रशासनिक सेवा के नए अधिकारी के पद सृजित किए गए हैं। पंचायती राज विभाग के इस मसौदे पर सरकार की मंजूरी मिलते ही बीडीओ और डीडीसी के पर कतर दिए जाएंगे। बड़ी खबर, राज्य में अब खाकी हाफ शर्ट और फुल पैंट में दिखेंगे सरकारी बसों के चालक। परिवहन निगम ने किया कर्मियों के लिए ड्रेस कोड लागू। जी हां, बड़े महानगरों की तरह पटना में भी परिवहन निगम के सरकारी बस चलाने वाले चालक अब स्मार्ट दिखेंगे। अब वे खाकी हाफ शर्ट व फुल पैंट में रहेंगे। साथ ही सीने पर नाम के साथ बीएसआरटीसी का लोगो के अलावा टोपी व मास्क रहेगा। इस तरह संवाहक का लाइट ब्लू हाफ शर्ट व डार्क ब्लू फुल पैंट नाम के साथ लोगो, टोपी, सिटी व मास्क अनिवार्य है। इसके अलावा परिवहन निगम ने अन्य कर्मियों, मैकेनिक, ऑटो, इलेक्ट्रीशियन, कार्यपालक, लिपिक, स्वीपर, आर्टिजन, समयपाल, खाता कार्यपालक, हेल्पर व फोरलेन के लिए ड्रेस कोड लागू किया है। 25 जुलाई के बाद ड्रेस कोड का पालन नहीं करने वाले कर्मियों पर कार्रवाई की जाएगी। बड़ी खबर, बौद्ध पर्यटक स्थलों के बीच चलेगी सीएनजी बसें। बिहार आने वाले विदेशी सैलानियों को मिलेगा प्रदूषण मुक्त वातावरण। जी हां, बौद्ध पर्यटक स्थल पर आने वाले विदेशी सैलानियों सहित अन्य यात्रियों की सुविधा के लिए सीएनजी बसें चलाई जाएगी। यह बसें पटना से राजगीर होते हुए बोधगया और पटना से वैशाली होते हुए मुजफ्फरपुर के लिए चलेगी। वैशाली व बोधगया में काफ़ी संख्या में बौद्ध तीर्थ यात्री पहुँचते हैं। परिवहन निगम के विस्तृत सूत्र ने बताया कि बोधगया व मुजफ्फरपुर के लिए पहले चरण में दो दो सीएनजी बसें चलाने की योजना है।
अगली बड़ी खबर, अगले साल तैयार हो जाएगा गांधी सेतु, मार्च से जोड़ेगी पूर्वी लेन पर गाड़ियां। जी हां, गंगा नदी पर महात्मा गांधी सेतु के पूर्वी लेन की मरम्मत अगले साल मार्च तक पूरी हो जाएगी। इससे पटना से हाजीपुर आने जाने वालों को सुविधा होगी। अब तक पूर्वी लेन में पियर कैप का लगभग 50 प्रतिशत कार्य पूरा हो चुका है। यह जानकारी पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन ने दी है। बड़ी खबर, बिहार में फिर से बढ़ने लगे हैं चमकी बुखार के मामले। मुजफ्फरपुर के एसकेएमसीएच में चार बच्चे भर्ती। जी हाँ, बढ़ती गर्मी और उमस के बीच चमकी बुखार के मामले में एक बार फिर बढ़ने लगे हैं। चमकी बुखार से पीड़ित कई बच्चे को पिछले कुछ दिनों में एसकेएमसीएच में भर्ती कराया गया है, जहां उनका इलाज चल रहा है। ताज़ा अपडेट के अनुसार एसकेएमसीएच में चमकी बुखार से पीड़ित चार बच्चे भर्ती है, जिसमें तीन बच्चों में एईएस की पुष्टि हो चुकी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस साल अभी तक चमकी बुखार के लक्षण वाले इकतालीस बच्चों में एईएस की पुष्टि हो चुकी है, जिसमें नौ बच्चों की मौत भी हो चुकी है और कई बच्चे ठीक होकर घर भी जा चुके हैं। बड़ी खबर, बिहार में हर तरह की इमरजेंसी पर डायल करना होगा यह नंबर, सारी समस्याओं से मिलेगी निजात। जी हाँ, राज्य में अभी तक अलग अलग इमरजेंसी सेवाओं के लिए अलग अलग नंबर है। पुलिस के लिए सौ, फायर ब्रिगेड के लिए 101 और एम्बुलेंस के लिए 102 इमरजेंसी नंबर डायल करना होता है। मगर अब जल्द ही इस तरह की इमरजेंसी सेवा के लिए एक ही नंबर यानी कि 112 डायल करना होगा। इसके लिए राज्य में इमरजेंसी रिस्पांस रिपोर्ट सिस्टम विकसित की जा रही है। गृह विभाग ने इस दिशा में काम भी शुरू कर दिया है। इस साल अक्टूबर नवंबर तक राज्य में यह सेवा शुरू होने की संभावना है। और अंत की बड़ी खबर, बिहार पंचायत चुनाव के लिए गाइडलाइन जारी, अपने मन से कहीं भी रैली व जनसभा नहीं कर पाएंगे उम्मीदवार। जी हां, बिहार में पंचायत चुनाव के दौरान सभी छह पदों के उम्मीदवार द्वारा रैली व जनसभा का आयोजन निर्धारित स्थल पर ही होगा। कोई भी उम्मीदवार अपने मन मुताबिक कहीं भी जनसभा या रैली नहीं कर सकेंगे। राज्य निर्वाचन आयोग ने उम्मीदवारों द्वारा आयोजित की जाने वाली रैली व जनसभा को लेकर स्पष्ट निर्देश दिया है कि वह निर्धारित स्थानों पर ही आयोजित किए जाएंगे। कोरोना महामारी को देखते हुए आयोग ने यह निर्णय लिया है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में पहले से दसवीं तक के स्कूल कब खोलनी चाहिए, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।